हेलो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हिंदी मिरर पर। दोस्तों, आज जैसे कि आपको मालूम है, हिंदी काव्य शास्त्र से संबंधित आपके टॉपिक चल रहे हैं, जिसमें आपने अलंकार संप्रदाय, उसके साथ आपने रीति संप्रदाय रीति संप्रदाय और ध्वनि संप्रदाय बहुत सारे मैंने आपको करा चुकी हूँ। साथ में मैं आपको काव्य के लक्षण, ठीक है, ये काव्य के लक्षण करा चुकी हूँ, काव्य का स्वरूप क्या है। अब आए हैं हम काव्य हेतु पर। आपने जो है अभी तक एमसीक्यू भी किए हैं, टॉपिक भी क्लियर किए हैं, लेकिन जो टॉपिक्स मैं लेकर आई हूँ, ये टॉपिक आपके क्लियर है, मैं मानती हूँ, परंतु इनमें बहुत से महत्वपूर्ण तथ्य जो ऐसे मैं लेकर आई हूँ शायद आपने कहीं नहीं पढ़े हों, और आप भी देख भी रहे होंगे कि जो वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा रही हूँ उसमें बहुत से तथ्य ऐसे हैं जो आपने शायद अभी तक कहीं नहीं पढ़े हैं। अगर नहीं पढ़े हैं और आपको वीडियो पसंद आ रही है और आपको लग रहा है कि आपको कुछ यूनिक जानकारी इन वीडियो से प्राप्त हो रही है, इन टॉपिक्स के प्राप्त हो रही है, तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहिए। और जो दोस्त आज ही चैनल से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को हिट कर दें, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं। क्या होता है काव्य हेतु? काव्य हेतु कितने माने गए हैं? ये तीन माने गए हैं, जो कि प्रतिभा है, व्युत्पत्ति है, अभ्यास है, काव्य हेतु माने गए हैं। अब बताया है कि प्रतिभा कितने प्रकार की मानी गई है, ये दो मानी गई है, एक सहजा होती है, एक जन्मजात होती है। अब इनका अंतर आप समझ रहे हो, एक तो जो आपके अंदर प्रतिभा होगी वो जन्म से होगी, एक सहजा यानी कि आपके अंदर वो उत्पन्न की जाए या आप किसी को देखकर उसको सीखें। अब देख लीजिए आगे, उत्पादा देवराधन या मंत्र बल से या अध्ययन जन्य से, जो आपको देव के द्वारा या किसी गुरु के द्वारा आप सीखते हो तो वो क्या होती है, सहजा। और जन्मजात जो आपके अंदर बचपन से ही है, है ना। चलिए आगे चलते हैं। आगे कह रहे हैं प्रतिभा के दो भेद हैं, सहजा और उत्पादा, ये आपके हो चुके हैं। ये किसने कहा है? ये रुद्रट ने कहा है। लोको विद्या, लोको विद्या, लोको विद्या प्रकरणी से काव्येषु उक्ति किसकी है? ये वामन की है। काव्य हेतु के बदले काव्यांग शब्द का प्रयोग करते हुए किस आचार्य किस आचार्य ने विधा और प्रकरण को काव्य हेतु स्वीकार किया है? ये वामन ने किया है। काव्य हेतुओं के विवेचन में राजशेखर को मौलिक उद्भावना क्या है? शक्ति और प्रतिभा में भेद करना। शक्ति व्यापक है जबकि प्रतिभा परिमित है, उन्होंने ऐसा कहा है। स्मृति, मति और प्रज्ञा बुद्धि के तीन प्रकार किसने माने हैं? ये राजशेखर ने माने हैं। सहजा, आहार्य और उपदेशी की प्रतिभा के आधार पर कवियों की क्रमशः तीन कोटि हैं। सारस्वत, आद्या, आभ्यासिक और औपदेशिक का निर्धारण किसने किया है? ये राजशेखर ने किया है। अब आते हैं काव्य हेतु के संदर्भ में यह कथन किस आचार्य का है?
शक्ति निरूपणता लोकशास्त्रे काव्ये स्मृति स्नाते काव्यज्ञ शिक्षा अभ्यास इति हेतु स्मद दुर्बदे भवते। ये कहा है आचार्य मम्मट ने। प्रतिभा को काव्य निर्माण का एकमात्र हेतु मानने के कारण किस आचार्य को प्रतिभावादी कहा जाता है? ये है पंडित जगन्नाथ, जिनको प्रतिभावादी कहा जाता है। प्रतिभा को नवनमोशी शालिनी प्रज्ञा किस आचार्य ने कहा है? यह कहा है भंडतोत ने। प्रतिभा को अपूर्व वस्तु निर्माण क्षमा प्रज्ञा किस आचार्य ने कहा है? यह कहा है अभिनव गुप्त ने। मध्यकालीन आचार्यों में कुलपति ने सर्वप्रथम काव्य हेतु का विवेचन किया। तो ये सब जानकारी आपको मुझे लगता है कुछ अलग ही जानकारी आपको यहाँ प्राप्त हो रही है। तो अगर लग रहा है आपको कुछ यूनिक जानकारी आपको मिल रही है तो लाइक एंड शेयर करते रहिए साथ ही साथ। चलिए आगे चलते हैं। अब आते हैं काव्य प्रयोजन पर। सबसे पहले आपने काव्य का स्वरूप पढ़ा, काव्य के लक्षण पढ़े, उसके बाद काव्य हेतु हो चुका है। अब आ गए हैं हम काव्य प्रयोजन पर। क्या है काव्य प्रयोजन? काव्यांश से अर्धवत अव्यवहार विदे शिवोत्तर शक्ति सद्य परिनिवृत्ति है कांता स्मृति है वत पदेशे युजे। काव्य प्रयोजन के संदर्भ में यह कथन किसका है? यह कथन आचार्य मम्मट का है। काव्य का अंतिम लक्ष्य जगत के मार्मिक पक्षों का प्रत्यक्षीकरण करके उनके साथ मनुष्य हृदय का सामंजस्य प्रतिस्थापना है। कथन किसका है? ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। बस आपने मनुष्य हृदय का सामंजस्य अगर इतना भी शब्द कहीं पर आ रहा है तो समझ जाइए ये कथन जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा कहा गया है। चलिए आगे देखते हैं। धर्मार्थ कामो मोक्षो वैसे सर्वे कलासु च करोति कीर्ति प्रीति च साधु काव्य निषेवण में। काव्य प्रयोजन के संदर्भ में यह कथन किस आचार्य के? यह भामा का है। काव्य स दृष्टा दृष्टाते प्रीति कीर्ति हेतु त्वाते काव्य प्रयोजन के संदर्भ में यह कथन किस आचार्य के? ये वामन का है। प्रतिभा के दो भेद किसने माने हैं? कार्य कार्यत्री और भावयत्री को किसने माना है? आचार्य ने। भावयत्री प्रतिभा किसमें होती है? यह हृदय में होती है। शब्दार्थ सरी तात्व काव्य में किसका कथन है? ये आनंदवर्धन का है। बहुत ही महत्वपूर्ण ये आपका कथन है। बता देती हूँ इसमें कौन कौन से आपके महत्वपूर्ण है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक तो प्रतिभा वाला है, एक भावित्री वाला है, ठीक है। ये वाली पंक्ति भी है। शरीर शरीर शब्दार्थ शरीर तात्व काव्य किसका कथन है? ये कथन आनंदवर्धन का है। भारतीय काव्य शास्त्र में भावक से अभिप्राय है सहृदय या आलोचक से है। फिर अगला देख लीजिए, शरीर ताद्वद्रष्टा से वाचन पदावली किसका कथन है? दंडी की, ये भी पूछी जाती है अक्सर, बहुत ही महत्वपूर्ण है। कवि की अनेक कोटियां एवं भेदों का विवेचन करते हुए आचार्य राजशेखर ने क्या किया है? उन्होंने अलग ग्रंथ बताए हैं और आचार्य के नाम बताए हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण मैंने यहाँ पर ग्रंथ लिए हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण सबके नाम आचार्यों के हैं यहाँ पर। पहला है नाट्यशास्त्र, ये भरत मुनि का है। चलिए आगे चलते हैं।
आगे देख देख लीजिए, काव्य अलंकार भामा का है, काव्य अलंकार सूत्रीवृत्ति वामन का है, काव्य अलंकार रुद्रट वक्रोक्ति जीविता कुंतक व्यक्ति विवेक महिम भट्ट, काव्य प्रकाश मम्मट, साहित्य दर्पण विश्वनाथ, रसगंगाधर जगन्नाथ, औचित्य विचार चर्चा क्षेमेंद्र, काव्य अनुशासन हेमचंद्र, ध्वन्यालोक आनंदवर्धन, ध्वन्यालोक लोचन अभिनव गुप्त, दोनों का अंतर समझ के याद करना इसको, ठीक है। काव्य अलंकार सार संग्रह उद्भट, श्रृंगार तिलक रुद्र भट्ट, चंद्रालोक जयदेव, फिर है कुवलयानंद अप्पय दीक्षित, काव्य दर्श दंडी, रति रहस्य कक्कोक, दशरूपक धनंजय, महाभाष्य पतंजलि, बहुत पूछा जाता है इसके बारे में, रसतरंगिणी भानु मिश्र, सरस्वती कंठाभरण भोजराज, श्रृंगार प्रकाश भोजराज, अलंकार सर्वस्व रुय्यक, इसके बारे में ही पूछा जाता है। उज्ज्वल नीलमणि रूप गोस्वामी, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। अलंकार तिलक ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। वाग्भट, अलंकार शेखर, कवि केशव मिश्र, ठीक है। तो ये सब थे अलंकार ग्रंथ और उनके रचयिता, बहुत ही महत्वपूर्ण। ये सारे ही आप याद कर लीजिए, इनमें से ज़रूर प्रश्न बनता है आपका, ठीक है। जहाँ से बनता है वो भी मैंने आपको बताया, ध्वन्यालोक, ध्वन्यालोक लोचन, काव्य अलंकार, सार संग्रह, काव्य अनुशासन, रसगंगाधर, इनके बारे में तो ज़रूर ही पूछते हैं। रति रहस्य ये भी याद कर लीजिए, आजकल ये भी प्रश्न पूछा जा रहा है। चंद्रालोक के बारे में भी ज़रूर पूछते हैं। तो इस तरह के जो हैं पॉइंट्स उनको ज़रूर याद करें। चलिए आगे चलते हैं। आगे है शक्ति कवित्व बीज रूप संस्कार विशेष है। शक्ति या प्रतिभा काव्य का बीज भूत संस्कार है। यह कथन किसका है? यह कथन मम्मट का है, ठीक है। नैसर्गिक च प्रतिभा श्रुत च बहु निर्मलम है अमर दश च कारण का कास्य संपद है। काव्य हेतु के संदर्भ में यह कथन किसका है? यह दंडी का है। इनमें कुछ ऐसे पॉइंट्स आप अपनी समझ से बना लीजिए कि आपको देखते ही दिमाग में एग्जाम में क्लिक कर जाए कि ये पंक्ति इनकी है, ठीक है। अब जैसे अभी पीछे एक पंक्ति आई थी, उसमें हमने बना रखा है अपना, आप भी ऐसा कुछ बना लीजिए। वैसे तो मैं बता सकती हूँ आपको कि आप ऐसे याद कर लीजिए, लेकिन आप खुद से कुछ क्रिएट करेंगे इन पंक्तियों में, खुद से इनकी नॉलेज रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब जैसे शरीर शब्दार्थ है शरीर है, तो ये किसका हो गया? ये आनंदवर्धन का हो गया। अब यहाँ भी शरीर है, यहाँ भी शरीर है, तो दोनों के शरीर का मिलन कर दो, दंडी और आनंदवर्धन, तो दोनों ही याद रहेंगे कि शरीर से संबंधित आनंदवर्धन की पंक्ति है और शरीर से संबंधित दंडी की पंक्ति है। तो ये कथन जो है आपको याद रहेंगे। अब जैसे यहाँ काव्य में है, यहाँ पदावली है, तो काव्य और पदावली को मिला लीजिए कि काव्य जो है वो आनंदवर्धन जी का है, पदावली दंडी की है। तो इस तरह से आप जो है अंतर करके ना, जो मिले जुले होते हैं कुछ कथन, उनको मैचिंग करके आपस में उनका फिर उनको अंतर करके उनको याद कर सकते हैं।
चलिए आगे देख लीजिए, आपको ये तरीका बताया था कि कुछ इस तरह का आप अपना बनाइए। आगे देख लीजिए, ध्वन्यालोक की टीका, ध्वन्यालोक प्रवचन की रचयिता, अभी ये बिल्कुल प्रश्न आपने किया था ऊपर। औचित्य विचार चर्चा अभी कंठाभरण के जो है श्यामेंद्र हैं। भरत मुनि के नाट्य शास्त्र की अभिनव भारती टीका के रचयिता अभिनव गुप्त हैं। भारतीय काव्य शास्त्र के प्रथम आचार्य भरत मुनि है, सभी को पता है, जिन्होंने रीति संप्रदाय शुरू किया। मानते हैं जो कला के कला के अर्थ ही स्वार्थ नहीं करते, कला के व्यर्थी पंक्तियाँ किसकी हैं? ये पंक्तियाँ हैं मैथिली शरण गुप्ती की। चलिए आगे देखते हैं, साहित्य के प्रयोजन के संदर्भ में आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का मत है। क्या है उनका? उनका मानना है कि उपयोगितावादी है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का काव्य प्रयोजन संबंधी मंतव्य क्या है? उनका न है मानवतावादी। महावीर प्रसाद जी का क्या है? उपयोगितावादी। हजारी प्रसाद जी का क्या है? मानवतावादी। तो दोनों का याद रखें। आत्मानुभूति की काव्य प्रयोजन मानते हैं आचार्य राम नंददुलारे वाजपेयी। आत्म अभिव्यक्ति की काव्य प्रयोजन मानते हैं डॉक्टर नगेंद्र। अब देख लीजिए यहाँ आत्म आत्म अनुभूति का काव्य प्रयोजन माना है नंदुलारे ने, और इन्होंने क्या माना? आत्म अभिव्यक्ति। उन्होंने अनुभूति माना है और उन्होंने अभिव्यक्ति माना है। डॉक्टर नगेंद्र ने इन्होंने अनुभूति और इन्होंने अभिव्यक्ति, तो इन दोनों को रिलेट करके पढ़ लीजिए आपस में। अब आगे आ जाइए, काव्य प्रयोजन के संदर्भ में निम्नलिखित पंक्तियाँ किस रीतिकालीन कवि की हैं? एक लहर तब पूजन को फल जियो तुलसी सुर गुसाई, अहे लहे बहु संपत केशव भूषण जियो वार वीर बड़ाई, एकन को जस हो सो प्रयोजन रसखान रहीम को नाई। दास कवित जो की चर्चा बुद्धिवत की सुख देती सहाई। किसकी पंक्ति है? भिखारी दास, जिनकी रचना का नाम है काव्य निर्णय, ये भी याद कर लीजिए। रीतिकालीन आचार्यों में सर्वप्रथम काव्य प्रयोजन पर विचार करने वाले आचार्य कौन है? कुलपति हैं। पंचमवेद किस ग्रंथ को कहा गया? भरत मुनि के नाट्य शास्त्र को। ठीक है, बहुत अच्छा ये पॉइंट है, इसको जरूर याद रखें। तो इस प्रकार से आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये मैं जो है लेकर आई थी। पूरा मैंने इसमें जो चार पांच वीडियो आपको मैंने कराए हैं, इसमें भारतीय काव्य शास्त्र से संबंधित जितने भी आपके मुख्य तथ्य थे वो सब मैं आपको करा चुकी हूँ। संप्रदाय भी कराई हैं, साथ में काव्य के बारे में भी समझाया है, काव्य लक्षण भी समझाए और पंक्तियाँ भी आपको कथन भी सब कराए हैं। अगर ये प्लेलिस्ट में मैंने जो बनाई है आपकी काव्य भारतीय काव्य शास्त्र से प्लेलिस्ट के जितने भी चार पांच वीडियो हैं उनको ज़रूर देखें, उनमें से मुख्य तथ्य ज़रूर याद रखें और पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर भी करते रहिए साथ साथ, और लाल बटन को जाते हुए दबाना ना भूलें। वीडियो को देखने बाद और हिंदी मिरर के साथ ऐसे ही जुड़े रहें।